नमस्कार आप देख रहे हैं पब्लिक व्यूज इंडिया और मैं आपको साथ जितेंद्र शुकला बात करेंगे असम सरकार की जिन्होंने जनसंख्या को लेकर आखिर का कदम उठाया है और इसमें कहा गया है कि एक जनवरी 2021 से जिस भी वेक्ति के दो से अधिक बच्चे होते हैं उन्हें सरकारी नौकरी नहीं दी जाएगी और अगर सरकारी नौकरी मिलने के बाद भी दो से अधिक बच्चे हो जाते हैं तो सरकारी नौकरी उनकी जा सकती है इसी पर लेकर हम चर्चा करेंगे इस समय हमाई साथ सुप्रीम कोट के मानिया वकील और समाजिक कारकरता यासे जिलानी जी जुड़े हुए हैं सर से जानेंगे सर के क्या विचार एज जन संख्या कानून को लेकर सर सबसे पहले धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए हमारी सर जुड़ने की चैनल के लिए जन संख्या विस्फोर्ट है वो बहुत बड़े लेवल पे होती जा रही है और तुम जंगलों का हाल देखो कि जंगल सिमित होते जा रहे हैं हम जंगल को काट के कॉंक्रीट के जंगल तयार कर रहे हैं इसमें मुझे लगता है कि आसाम के मुख्यमंतरी सरवनन सोनवाल का जो ये फैसला आया है ये नजीर पेश करेगा आने वाले वक्त में भारत के अंदर क्योंकि जंसंख्या कम करना बेहत जरूरी है पूरे भारत के अंदर आने वाले वक्त में हमें और तुमको मालूम है कि हम चीन को पचाड के दुनिया के सबसे बड़े आबादी वाले देश बन जाएंगे तो समझ सकते हो कि हमारे सूर्सिस कम हो जाएंगे हमारे हाँ भुकमरी की हालाग बढ़ जाएगी अभी भी हमारे हाँ जो रोजगार पे हम डेली चर्चा कर रहे हैं उस पे हम और बड़े लेवल पे चर्चा करेंगे मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि हमारे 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 रिसूर्सिस को ठीक रखना है हमारे तमाम संसादनों पे अब हमारी चीजें अच्छे से चले इसलिए ये जन संक्या का कानून पूरे भारत में लागू हो जिस तरीके से सरवा नंसोनवाल ने हिम्मत दिखा के एक उसमें एक एतियासिक फैसला जन संक्या का भी होगा जो बहुत जल्दी होने जा रहा है जी मैं करे सर बार बार जन संक्या की जब बात उठती है तो कई जो नेता पृतिगण है वो उस पर सवाल खड़े करने लग जाते हूँ कहते हैं कि इसे एक समुदाव विशेश के लि प्यान नहीं रखा जाता है दो बच्चे होंगे तो अच्छी इजुकेशन भी मिलेगी अच्छा स्वास्त भी रहेगा अच्छा खानपान होगा क्यूंकि हम जो निकूलियर फैमिली जो शहरी इलाके में रहते हैं रिसोर्सिस कम हैं हमारे साधन कम होते जा रहे हैं दीरे तो इन सारी चीजों का हमें फाइदा तभी होगा जब जनसंख्या कम होगा जनसंख्या कम होने का हमारा सबसे जादा बेनेफिट है बच्चे हेलदी होंगे बच्चे अच्छी पढ़ाई करेंगे अच्छे अच्छी जगह पे उनकी नौकरी लगेगी सबकी नौकरी लगेग इनके पैस घर नहीं उनको आदेवी के जमीन दे जाएगी तो इस पर क्या विचारे सर के और राज्यों को भी यह चीज़ अपनानी के जरूरत है क्योंकि यह स्वहर रोजगार मुझे ऐसा लगता है कि एक स्वहर रोजगार की तरफ करता है इक योजनाय भारास रुकर कंने बहुत सारे राज्यों में पहले से भी लागू करी हैं लेकी जो भूमी पृत्र रहें जिस के भूमी पृत्र जो वहां के रहते हैं बोल-नवासी हैं अगर उनको जमीन दी जाती है खेती अगर वो करते हैं उस पे काम करते हैं रोजगार बढ़ेगा रोजगार बढ़ेगा तो हालात अच्छे होंगे इसलिए ये कदम स्वागत योग्य है और मुझे लगता है कि और राज्य भी अगर इसको देखके इस तरह कि योजनाएं अपने राज्य में करते हुए दिखाइं देगे और जो आजकल हम बार बार विपक्ष से ये सुनते हैं कि हमें ये प्राब्लम हो रही है वह प्राब्लम हो और एक पहचान भी भारत की भारतियता की बहुत बड़े पैमाने पर दुनिया में लोग इसको जानेंगे समझेंगे जब हम समरिध हो झाल झाल